सद्गुरु एक आत्मग्णानी गुरु योगी औने दीव्यदर्शी छे। इमना कार्यों इमना पर्मानंदनी अभी व्यक्ती छे। जिबधानी मदद माटे असीम करुणा, प्रेम औने निरंतर भेटना स्वरुपमा व्यक्त थाई छे। सद्गुरुनों संबंध कोई खास मान्यता साथे न थी। तेव आध्यात्मिक विग्णानना एबधातत्वोनों संगम प्रस्तूत करे शे। जे आधुनिक साधकों माटे सवथी वदू असरकारत छे। एमना सार्वजनिक सत्संगने कारेक्रमों मां जीवन मां दरेक शेत्रना लाखो लोकु भाग ले छे। दरेक शहरमा विशाल आध्यात्मिक लहर फेलावनार आकारेक्रमों लोकोंने स्वास्थ आंतरीक विकास अने सफलताना दरेक पासाने सुधार्वा माटेना साधनों भेट करे शे। सद्गरु ए दरेक लोको माटे उपलब्द छे जेम नामा जानवा नीच्छा छे। इननों जीवन व्यक्ति गत्रुपांतरणना माध्यम थी इश्वर ने आमंत्रण छे। सद्गुरु द्वारास्थापित इशा फाउंडेशन एक आंतर रास्त्रिय लाब्र हित्संस्था छे। जे संपुर्ण रिते स्वर्म सेवको द्वारा चला पामा आवे छे। जे मान्व्यक्षम्ताओन विकास करवा माटे समर पिच्छे। फाउंडेशननी प्रवृत्यों मा सवथी प्रमुक्षे। इनर एंजिनियरिंग कारेकरम। जे मां सुखाकारीना साधनों भेट करवा मावे छे। आकारेकरम योग विग्णियानना शक्तिशाली साधनों द्वारा व्यक्तिना शरीर, मन अने उर्जानों रुपान्तरण करी। एमने पोतानी परम संभावना उसुधी पौँचाडवा मां मदत करे छे। इशा फाउंडेशननों मुख्यालै शे इशा योग केंद्र जे वेलियंगेरी पर्वतनी तलेटीमा पोईम्तूर तामेल नाडू मावेल छे। सद्गुरुए इशा योग केंद्रने एक शक्तिशाली आध्यात्मिक स्थान ना रूप मा स्थापेत करिऊं छे। जियां बधाज प्रकारना योग शिखव्वामा आवे छे। आ एक आत्मग्ण्यानी योगी ना मार्कदर्चन हेटल पोतानी आंतरिक यात्रानू दुरलब अवसर प्रदान करे छे। इशा योग केंद्रनू मुख्या कर्शन द्यानलिंग छे। द्यानना उद्देश्थी बनावेलू आ शक्ति शाली स्थान कोई विशेश संप्रदाय के धर्मथी जोड़ायलू नती। ध्यानलिंग ना अभामंड़मा फक्त मौन थे इने बेस्वाथी। द्यान थी अजान्या लोकोपण ध्याननी उद्दी अवस्थानों अनुभव करी शके छे। अने ए ध्यान पूर्जाने ग्रहन करी शके छे। जे आ भव्यरूप माथी प्रवाहित थाई छे। केंद्र ना बिजा प्राण प्रतिश्च स्थानको आंतरिक शोध माटे अनुखुल वाता वरण बनावे छे। अहिया हट योग टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम छेवा। विशेश कारेकर मुनू आया उज़न थाई छे। जे पारमपारी योग ने पाच्छून लाबा माटे निये कोशिस छे। एक ता प्रेम अने लोको सुधी पहुँचवा अने तेमने मदद रूप्थवा माटे नी प्रबल भावनाथी प्रेरी त्रेने घणी बधी आउट्रेच योज नाओ शरू करवा माँ आवेल छे। एक्शन फोर रूरल रिजुएनेशन एक ग्रामेन पुनर्वसन खारेकरम छे। जेमाँ हाजारों गामोंने चिकित्साशिविर, सामुहिक पुनर्वास अने मानव विकास माटे मदद करवा मावेशे। सामुहिक आनन्मनी वृद्धी माटे ग्रामेन रमतों अने बिजा गामोंनी वच्चित टूर्णमें नुआयोजन करवा मावेशे। जेनाथी लोकोमा नशानी लत उची थाई छे अने ज्याती, वर्ग, धर्म अने आर्थिक स्तितिती उपर उठीने सामाजिक मेडवधे छे प्रजेक्ट ग्रीन हैंड्स व्रुक्षारोपण माटेनू व्यापक जन आंदोलन छे जेनू लक्ष तामिल नाडू मां 33 स्टका हरित वातावरन पुनस्तापित करवा माटे 11.40 लाक व्रुक्ष लगाडवानू छे जे थी जडप्ती वधे रहली उजड़ चमीन अने वन नाबुदीने रोकी तथा पलटी शकाए आ योजना ने घणाब दाप पुरसकार मुली जुक्या छे तामिल नाडू थी शरू करी प्रोजेक्ट ग्रीन हेंड्स दुनिया भरमा लोकों ने प्रेवित करवा मागे छे जे थी धर्ती ने आवनारी पेठी माटे रहवा योग्य बनावी रखाए ग्रामिन वस्तिना जीवन स्तर ने बदलवाना उद्देश थी इशा विद्या ग्रामिन बालकों नी सहज बुद्धिने विक्सित करवा माटे सस्ती अने उच्च स्तर नी शिक्षा पूरी पाड़े छे तामिल नाडु अने आंधर प्रदेश माँ चालनारी इशा विद्यानी स्कूल ना बालकों नी सांस्कृतिक अने स्थानिय ओड़कने सुरक्षित राकी अंग्रेजी भाषा अने कंप्यूटर जाननारा युवानोंने तैयार करवा मावे छे जे नाथी तेमनी अर्थवेवस्तामा भागिदारी थाई शके गवर्मेंट स्कूल अडॉप्चन प्रोग्राम द्वारा इशा फाउंडेशन पोताना संसाधनों अने पाठ्थे करवना माध्यम थी शिक्षानी गुणवत्ताने सुधारे छे जे थी सरकारी स्कूल माँ जनारा हजारों बाड़कों ने फाइदो थाई इशा होम स्कूल सद्गुरुना वर्षोना सप्नानू साकार स्वरूप छे इशा होम स्कूलनू लक्ष गर जेवा वातावरण मां उच्चकोटीनू शिक्षन पूरू पाड़वानू छे एक एवू वातावरण जे मां आ सुनिश्चित करी शकाई के मनोरंजन अने शिक्षन एक साथे थाई जे ना थी शिक्षा, शोद अने आनंदिनी एक प्रक्रिया बनी शके छे इशा संस्कृती बालकोना संपूर्ण विकास्त्रे समर्पे चिक्षा प्रणाली छे जे ते ओने शारेरिक, मानसिक अने आध्यात्मिक रूप थी पोतानी संपूर्ण ख्षमताने प्राप्तकरवामा सशक्त बनावे छे इशा सम्स्कृती प्राचिन भारतिय योगिक पत्त थी औने विग्णान पर आधारीच छे, जह योगा भ्यास, भारतिय शास्त्रिय संगीत औने पारंपारिक भारतिय मार्चुलार्ट्स ना अनोखा मिश्रण ना मात्यम थी, बालकों ना शरीर औने मन मां संतुलन औने स्थ कीरता लाववा मावे छे, इनसाइट टडी एने ऑफ सक्सेस, एक अधन्याने जबर्दस्त बिजनस लीडर्शिप कारेकरम छे, जे व्यावसाहिक औने नीजी सशक्ती खरणना साधनों भेट करे छे, आ कारेकरम सद गुरुद्वारा प्रेरित औने समर्पित सहसीकों माट खास रिते तैयार करवा मावे छे, जा प्रति भागियोंने विश्वस्तरिय संगठनों ने बनावा औने विकसित करवा माटे प्रसिद्ध उध्योगपतियोंनु मार्ग दर्शन मले छे, इनसाइट प्रोग्राम मा उध्योगपतियोंने बाहरनी परिस्तेती औने आंतरीक बन्नेना संतुलन जालावाना जरूरी साधनों आपवा मावेचे। संतुलन लावेचे। संतुलन जालावा जरूरी साधनों आपवा मावेचे। संतुलन जालावा मावेचे बन्नेननना जालावा मावेचे। झाल झाल